हेलो दोस्तो बेल कर दो मैं चैनल और आज की वीडियो हम बात करेंगे हैमर थ्रो के बारे में तो इस वीडियो हम देखेंगे हैमर थ्रो के सेक्टर की मेजरमेंट, अक्यूबमेंट की मेजरमेंट, रूल्स एंड फॉल्स, फंडमेंटल स्किल्स, हैमर थ्रो में जो केस गैम में होते हैं तो सबी जैन करी हम इस वीडियो में देखने माले हैं तो दोस्तों सा इसमें प्लेयर अपनी पूरी ताक्त के साथ गोले को गुमाता है और जितना संभब हो सके उतनी दूर उसको फेकना होता है और जो भी प्लेयर इसे ज्यादा दूर फेकता है और इस गेम में विनर हो जाता है सबसे पहले हम देखेंगे सेक्टर की मेजरमेंट क्या है और उसक का दोस्तो radius होता है इसका radius होता है 1.067 meter और इसका जो diameter होता है वो होता है 2.135 meter और इसका circle का जो circumference होता है वो होता है 6.707 meter अब देखते हैं जो हमारा sector होता है sector का होता है दोस्तों angle वो होता है 34.92 degree इसका angle होता है और दोस्तों इसकी जो सभी जो lines होती है जे होती है 5 cm की circle होता है इसमें ring लगा होता है जो iron का हो सकता है और इसका जो thickness होती है वो होती है 6 mm की अब हम देखते हैं हम इसे draw कैसे करें जैनकी हम ऐसे sector को कैसे बना सकते हैं सब के बाद हमने क्या करना है हमने इसका रेडियस के बराबबर अपना मेजर टेप उसे खोल लेना है मेजर टेप हमने खोलना है 1.067 दोस्तो इस पर रखना है 0 edge और हम इसे खोल के बाद ऐसे पूरा सलकर एक ड्रो कर लेंगे पाइथा गोरस ठीड़े का फार्मूला जोज करना है वह होता है तीन चार पांच का फार्मूला होता हूं हमने क्या करना है हमने जहां पर 0 edge रखना है 3 मीटर जहां को खोल लेना है औ और हमारे को जहां पर point मिल जाएगा उसके बाद हमने एक सीधी लाइन आगे को लह जानी है और यह से हम इसका center line ले सकते हैं center line मिल जाएगी उसके बाद हमने क्या करना है हमने दोस्तों अपना measuring tape खोलना है वह कितना खोलना है 19.08 मीटर हमने खोलना है 0 edge जहां पर रखना है जहां से कोलने बाद हमने जहां तक मालीजी जहां पर आ गया जह 19.08 जहां तक आ गया और हमने उसके बाद हमने प्लू। 6 मीरीटर मेजरिंग टेप खोलना है घुरव एजए रखना जहां पर ऑर जहांसे हमने एक चाप ऐसे लगा देनी सेम उसी तरह जहां पर जीरो एज रखने के बाद हमने six meter की की चाप जहां पर लगा देनी है अब हमने खोलना है 20 meter measuring tape हमने खोलना है और वो क्या करना है हमने to yellow edge रखना है आप और ऐसे हमने सीधे खोलते हुए जहां पर एक ऐसे छाप लगा देनी है सेमीजी तरह हमने लगा दें हमारे जो चाप हो करती है सेम इसी तरह हमने इसे ऐसे सप घंड कर देंडिए थो दोस्तों ऐसे एसानी से हम आपना जो का से लू आ लेंगे शोट पूट का सेक्टर और hammer throw का सेक्टर सेम ही होता है इतना होता है शौर्ट पुट में हम जहां पर stop board का जूज करते हैं लेकर hammer throw में हम जूज करते हैं केज का दोस्तों जे मैंने blue line जो लगाई है आप देखें जे मैंने केज आपको दखाने का प्रयास किया है केज इसलिए जूज करते हैं सेफटी परपस के रिए से जूज किया जाता है क्योंकि दोस्तों जब भी हम hammer को फेकते हैं तो हो सकता है उसके नजदी कोई audience हो जा कोई official हो उसे लगना जाए तो इसलिए हम क्या करते हैं उसके आर्ज़ वाले तीन तरफ हमने उसके केज लगा देते हैं और आई उसके बारे पर तोड़ा देखते हैं दोस्तों जे u-shape का होता है जो जे केज होता है एक साईट से लेके गुमाता है. कोई खड़ा होता है. कोई competitor जा कोई audience जा कोई official तो उसे ये बचाने के लिए लगाया जाता है. इसके साथा दोस्तों, जो case होता है बहुत ही मजबूत होना चाहिए. और इतना मजबूत होना चाहिए कि जो hammer throw है उसकी अगर speed 32 meter per second की रफ़ता से अगर वो आ रहा है तो उसे टक्राने के बाद वो तूटना जाए इतना मजबूत हमारा cage को वो होना चाहिए अब हम देखते हैं जो हमारा hammer throw होता है उसकी measurement क्या होती है जो हमारा hammer होता है उससे तीन पार्ट में divide किया जाता है सरसे पहले होता है उसका metal head जनकी वो गोला उसके बाद होती है wire जनकी जो तार होती है और उसके बाद होता है handle handle जनकी जिससे हम पकटके उसे फिकते हैं सबसे पहले हम देखेंगे metal head दोस्तों जे solid material का बना हुआ होता है जे iron का बना हुआ होता है second हम देखें wire होती है जनकी जो तार होती इसमें उसकी जो thickness पूछ लेते वो कितनी होती दोस्तों जो इसकी 3 mm thickness होती है यह काफी बाद पूशा गया question है और उसके बाद होता है handle इसके पा тогда हम देखें की जो diameter है होता है 110 सबसे 130 mm इसका diameter होता है मैं में और women देखे तो दोस्तों होता है 95 मिन सचे मैं नीचे अग्र lesson देखे जो मैं ने देखें तो इसकी लिंद होती है 1135 से लेकर 1215 mm की लेंथ होती ते दो aggressive है है इसे रिलीज करने के लिए हमें शे फेस की जुरूत पड़ती है सबसे पहले आता है ग्रिप सेकंड आता है स्टांस और थर्ड है स्विंग चार नमबर पर है टन जा रोटेशन पांच में नमबर पर आता है रिलीज एंड दन उसके बाता है रिकवरी एक करके हम देखते है सबसे पहले होता है ग्रिप तो इसे दोनों हातों से पकड़ा जाता है जैसे हमने पहले देखा था शॉर्ट पूट डिसकर ट्राओ और जैलण त्रो में वो सभी जो इवंड है उसे एक हाथ से पकड़कर थो किया जाता है लेकिन हैमर्द त्रो दोस्तो एक ऐसा इवंड ह जिसे दोनों हाथों से पकड़ा जाता है उसके बाद उसे अलीज किया जाता है और second fundamental skill है stance grip काने के बाद जो हमारा player होता है वो क्या करता है वो जो sector होता है sector की opposite side अपना face करके खड़ा जाता है इसे हम क्याते है on throwing sector की तरफ उसका face होता है जनकी वो ऐसे खड़ा होता है यह उसका pound होता है और इस side को उसका face होता है तो इस side को वो अपना stance लेने के बाद खड़ा हो जाता है और third हम number पे देखें तो होता है swing और इसमें player क्या करता है खड़े-खड़े इसे preliminary swing कहते है खड़े-खड़े वो अपने hammer को swing करता है उसे गुमाता है उसके बाद आता है ton rotation जो rotation की movement आती है उसके बाद अपनी body को भी उसके साथ move करता है इसमें player अपनी toe और heel का use करता है उसके उपर ही और rotation करता है इस position में आप देखें तो इसमें centrifugor और centrifugor का ही juice होता है hammer उसे बाद की तरफ लेके जा रहा है तिकनों अपनी force से उसे अपनी तरफ लाने का प्रयास कर रहा है इसके बाद release का face आता है इसमें player क्या करता है player sector की और उसे release कर देता है इसके बाद face आता है recovery का recovery के तो सक्षब करने का प्रयास करता है तरह जो वह बणी sector की और उसे वह ना गिरा दे अगर बसे और गिर जाता है तो यह soul हो जाता है सैक्टर की और ना गिरें इसलिए अपनी बॉडी को recover करता है हम क्राद करता है इसमे इसमें scs में क्या होते है सबसे पहला rule इसमें होता है आप इसमें gloves का juice कर सकते हैं जब आप hammer throw फेकते हैं उस time पर अगर आपका hammer तूट जाता है तो उसे एक फिर से मौका दिया जाता है इसे fall नहीं समझा जाता है आपका pound जे ring के ऊपर आ जाता है तो जे fall हो जाता है उसके बाद जे होता है indicator line हम इसे क जाता है उसके बाद से बैक ही जाना होता है इसके लावब हम देखें दोस्तों जब भी हमारा player hammer को फेकता है अगर उसका hammer जब इस अगर player आपके 8 से जादा है तो पहले उन्हें 3 chance दिये जाएंगे और उसके बाद जो उसमें top 8 player निकलेंगे उन्हें को फिर से 3 chance दिये जाएंगे तो इसी तरह उनको भी 6 chance मिलते हैं तो famous player और world record की बात करें तो सबसे पहले हम man में देखेंगे जो world record holder है उनका नाम है यूरी सेडिक और इनका जो world record है 86.74 मीटर तो जे है world record man में अब हम देखते है बूब man में world record क्या है बूब man में जो world record holder है उनका नाम है अनीता बलो डार्क जिक और इनका world record है 82.98 मीटर इसके साथ हम देखते हैं जो इंडिया के famous player और उनके national record वो क्या है तो सबसे पहले हम man में देखते हैं तो उनका नाम है कमल प्री सिंग और उनका record है 72.86 मीटर और woman में हम देखें इनका नाम है सरीता सिंग और इनका जो record है 65.23 मीटर तो दोस्तों यह है world end national record अब देखते हैं जब कोई player hammer throw fake देता है उसकी measurement कैसे की जाती है तो दोस्तों माली जी किसी player ने जहां से hammer throw को fake दिया है और जहां पर आके गिरा है दोस्तों hammer throw जहां पर सबसे पहले गिरेगा वहां से ही measurement उसे की जाएगी दोस्तों माली जी अगर जहां पर गिरा है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे हम measuring tape लाएंगे और zero edge रखेंगे उस पर जहां पर और जहां से हम खोलेंगे measuring tape को और इस side हम पर लाके हम उसे सीधा कर लेंगे सरकल के जो अंदर का ring है और इस side से हम उसे measurement करेंगे और जहां से लेकर जहां तक जो distance होगा इसे ही हम measure करते हैं तो local level पे तो दोस्तों हम measuring tape से उसे measurement करते हैं लेकिन olympic level पे measuring tape का जूज नहीं किया जाता है पर जूज किया जाता है EDM का electronic distance measurement equipment होता है और इसमें laser का जूज करके हम इसका जो distance है उसे measure करते हैं और इसमें officials की बात करें तो दोस्तों इसमें होते हैं एक chief judge होता है two measurement judge होते हैं एक scorer होता है एक timekeeper होता है और एक इसमें announcer वो होता है तो दोस्तों इसमें 6 official हो सकते हैं और international level में हम देखे होते हैं उसमें 11 official हो सकते हैं तो यह थी दोस्तों आ दोस्तों के साथ तो दोस्तों अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ